Hey guys, welcome to Wifi Classes. मेरा नाम है गौरव और आज मैं आपके लिए बहुत ही शानदार टॉपिक लेकर आया हूँ, जिसमें दोस्तों हम बात करेंगे first in India female with awesome tricks. दोस्तों Awesome Tricks सच में है, पाँच दस मिनट के अंदर आपको पता चल जाएगा कितनी शानदार ट्रिक्स हैं और आपको पूरा का पूरा याद हो जाएगा, इस बात की गारंटी मेरी। तो ध्यान से देखेंगे दोस्तों, अच्छे से पढ़ना, बहुत मज़ा आएगा। ओके चलो, फर्स्ट इंडिया की, FIRST IN INDIA की बात चल रही है फीमेल की। ट्रिक ये है पहली वाली की, first Indian female chairperson of Indian National Congress कौन थी भाई? तो ये थी सरोजनी नायडू। कैसे याद रखेंगे इसको? याद रखने का तरीका ये है, विजुअलाइज करिए आप कि भैया इंडियन नेशनल कांग्रेस जब बनी थी तब भैया एक कमेटी बैठी और उसमें ये बात हुई कि भैया हम चेयरपर्सन उसी को बनाएँगे जो कि रोज़ आके, अ, मतलब मीटिंग अटेंड करेगा। तो सरोजनी नायडू ने बोला कि भैया मैं आऊँगी रोज़। तो सरोज के अंदर वर्ड आ रहा है रोज़, तो भैया रोज़ कौन आएगी? सरोजनी नायडू आएगी, इसलिए उसको चेयरमैन बना दिया भैया। सरोजनी नायडू जी को चेयरमैन बना दिया इंडियन नेशनल कांग्रेस का। तो याद रखने वाली बात यह है कि पहली फीमेल चेयरपर्सन कौन बन गई भैया इंडियन नेशनल कांग्रेस की? उनका नाम था सरोजनी नायडू, क्योंकि वो रोज़ आने के लिए तैयार थी। ओके दोस्तों, इस तरीके से आप याद करिएगा, आपको बहुत हेल्प मिलेगी और मज़ा आ जाएगा। आगे देखो, आगे यह है सेकंड वाला, first woman to climb the Everest. पहली वुमेन जो अपने एवर-, माउंट एवरेस्ट पे चढ़ गई थी दोस्तों, तो वो कौन थी? उनका नाम था बचेंद्री पाल। 1984 में हुआ था ये काम, है ना। 1984, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, कई बार सन भी आ जाता है, है ना। इसको कैसे याद रखेंगे? इसको याद रखने का तरीका ये है कि भाई क्या हुआ, एवरेस्ट बहुत ऊँचा होता है, तो लोगों ने बोला यार भैया, मतलब ये वुमेन को, लड़की को बोला कि यार तुम जो बच्चों का काम नहीं है एवरेस्ट पर चढ़ने का, है ना, हर कोई नहीं चढ़ सकता, बच्चों का काम नहीं है, घर जाओ अपन घर के लोग को ऐश करो। तो उसका दिमाग खराब हो गया किसका? बचेंद्री पाल का। तो भैया उसी बच्चे ने एवरेस्ट को चढ़ के दिखा दिया, इसलिए याद रखने की ट्रिक ये हो गई कि बचेंद्री पाल ने चढ़ के दिखा दिया एवरेस्ट पे, तो ट्रिक ये बन गई बचेंद्री पाल। ओके, एक बार फिर से किसी ने बोला कि एवरेस्ट पर चढ़ना बच्चों का काम नहीं है, लेकिन उसी बच्चे ने, बचेंद्री पाल ने चढ़ के दिखा दिया, तो ये ट्रिक से आप याद कर लेंगे उसको। ओके, बहुत हेल्प मिलेगी आपको। थर्ड वाला देखिए, थर्ड वाला क्या है? थर्ड वाला क्या है दोस्तों? देखो, फर्स्ट वुमेन कैबिनेट मिनिस्टर, इनका नाम क्या है? इनका नाम है राजकुमारी अमृत कौर। क्या नाम है? राजकुमारी अमृत कौर। इसको दोस्तों कैसे याद रखेंगे आप? ऐसे याद रखेंगे कि पहली वुमेन कैबिनेट मिनिस्टर, और आप जानते हैं कि भैया जो कोई कैबिनेट मिनिस्टर बन गया मतलब उसकी ज़िंदगी भर वो राज करेगा। तो मैंने इस तरीके से याद कर लिया कि कैबिनेट मिनिस्टर बनना अपने आप में राज करने वाली बात है। एक बार कोई कैबिनेट मिनिस्टर बन गया मतलब उसने तो धुआं धुआं कर देगा, बहुत पैसा कमाएगा, वो राज करेगा। तो राजकुमारी अमृत कौर ये पहली वुमेन चीफ मिनिस्टर थी। दोस्तों सारे के सारी फीमेल पर बात हो रही है, इसलिए अच्छे से याद रखिएगा, है ना, सारी वुमेन है। ये देखिए, ये क्या है?
First women chairman of the United Nation General Assembly, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कई बार आ चुका है और आ सकता है कि पहली वुमेन चेयरमैन कौन बनी यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की। तो भैया इनका नाम था विजया लक्ष्मी पंडित। क्या नाम था? विजया लक्ष्मी पंडित। अब आपको मैं बताना चाहता हूँ कि विजया लक्ष्मी पंडित कौन थी। ये जवाहरलाल नेहरू की बहन थी भैया, ठीक है। अब आप खुद सोच लो कि जो जवाहरलाल नेहरू की बहन होगी वो क्यों ना क्यों ना यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में वो चेयरमैन बने। जब जवाहरलाल नेहरू का इतना नाम था, अपने पहले प्रधानमंत्री रहे थे वो, तो भैया ये भी यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में चेयरमैन बन गई। और मैंने ऐसे भी याद कर लिया कि जवाहरलाल नेहरू ऑब्वियसली प्रधानमंत्री भी थे और पैसे वाले भी थे, तो उनकी बहन बहन भी पैसे वाली थी, तो उन्होंने लक्ष्मी का पावर यूज़ करते हुए चेयरमैन बन गई यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की। क्योंकि यूनाइटेड नेशन में जगह बनाना अपने आप में बहुत बड़ी बात है, तो जो कोई लक्ष्मी का यूज़ करेगा वही यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का चेयरमैन बन पाएगा। तो इस तरीके से मैंने याद कर लिया कि भैया विजया लक्ष्मी पंडित ने बन गई क्या, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की चेयरमैन बन गई है। तो ये याद रखने वाली बात है। I hope आपको पसंद आ रहा होगा और आप विजुअलाइज कर पा रहे होंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, है ना दोस्तों। इसी तरीके से आप याद करेंगे तो आपको ज़्यादा टाइम तक याद रहेगा और आप एग्जाम में धूम मचा कह सकते हैं, क्योंकि आपको जब तक याद रहेगा। अब देखो भाई, अब क्या है, पहली वुमेन प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, ये तो सभी को पता है, मतलब इसको बताने की ज़रूरत नहीं है कि कौन है इनका ट्रिक। प्रतिभा पाटिल नाम है इनका, जो कि पहली वुमेन प्रेसिडेंट थी। मैंने ऐसे याद रखा कि प्रेसिडेंट वही बन सकता है जिसमें बहुत ज़्यादा प्रतिभा होगी, क्योंकि प्रेसिडेंट बनना अपने आप में बहुत बड़ी बात है, है ना। पूरे देश का भार संभालना है और सबसे बड़ी एग्जीक्यूटिव पोस्ट होती है वो हेड की। तो Pratibha Patil, ladies and gentleman, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये। सिक्स्थ वाला देखिए, सिक्स्थ वाला क्या है, first women speaker of Lok Sabha, ये बहुत इंपॉर्टेंट भाई, है ना। इसमें क्या है, मीरा कुमार, है ना। मीरा कुमार आपको याद रखना पड़ेगा। इसको याद करने का तरीका ये है, अभी ये याद रखिए 2009 की बात है ये, जब मीरा कुमार पहली वुमेन स्पीकर ऑफ लोकसभा बन गई थी। मैंने ऐसे याद रखा कि वुमेन स्पीकर की बात हो रही है, और भैया स्पीकर बजाने के लिए क्या बोलते हैं ना, लड़कियां लोग बोलते हैं वो डीजे वाले बाबू मेरा गाना बजा दे, तो मैंने मीरा को मेरा बना लिया। लड़कियां बोलती ना डीजे वाले बाबू मेरा गाना बजा दे, तो भैया गाना बजा दिया स्पीकर में, तो शानदार वाला गाना बज गया। तो आप याद कर सकते हैं कि पहली वुमेन स्पीकर कौन थी, मीरा कुमार। याद रखिएगा दोस्तों, भूल मत जाना। और आपको पसंद आ रही होंगे ट्रिक्स तो लाइक ज़रूर करिएगा दोस्तों, ओके। सेवन्थ वाला देखिए, ये क्या है, first women deputy chairman of Rajya Sabha, है ना। ये क्या है, पहली women deputy chairman of Rajya Sabha, तो इनका नाम है मार्गरेट एल्वा। ये 1962 की बात है, बट एक एक बार इसको देख लीजिए क्योंकि ये सन थोड़ा सा हेल्प कर सकते हैं, बाकी आप नाम नाम याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट ये है। तो आप इसको कैसे याद रखेंगे कि पहली women deputy chairman of Rajya Sabha कौन बनी, इनका नाम है मार्गरेट एल्वा। तो मैंने मतलब ऐसे याद किया था, मुझे कैसे याद हुआ था ये कि मतलब वो जो राज्यसभा की चेयरमैन बनने ही वाली थी, लेकिन एक नंबर से या एक पोस्ट से मार खा गई और डिप्टी चेयरमैन बन गई कौन? अपनी ये मार्गरेट एल्वा। मतलब एक नंबर से एक पोस्ट से मार खाने की वजह से वो चेयरमैन न बन के डिप्टी चेयरमैन बन पाई, जस्ट उसके नीचे वाली पोस्ट पे। तो मुझे याद हो गया कि भैया बस एक वोट से मार खा के बेचारी मार्गरेट एल्वा डिप्टी चेयरमैन बनना पड़ा, वरना वो चेयरमैन बन जाती। ओके दोस्तों, I hope आपको बहुत पसंद आ रही होंगे ये ट्रिक्स। एक बार दोस्तों मैं फिर से बता देता हूँ, पहली women deputy chairman of Rajya Sabha कौन बनी? मार्गरेट एल्वा, क्योंकि वो एक वोट से मार खा गई थी, इसी वजह से उनको डिप्टी चेयरमैन बनना पड़ा। तो इस तरीके से मैंने याद कर लिया मार्गरेट एल्वा। आप भी बिल्कुल नहीं भूलेंगे, आपको बहुत हेल्प मिलेगी। एट्थ वाला देखिए दोस्तों, ये सभी को पता है, पहली women prime minister of India Indira Gandhi. भाई सबको पता होना चाहिए और ईजी भी है बहुत, इंदिरा गांधी, है ना। तो याद रखिएगा पहली वुमेन प्राइम मिनिस्टर कौन थी? इंदिरा गांधी थी। मैं आपसे क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ कि इंदिरा गांधी ने कौन से सन में इमर्ज वो लगा दी थी, क्या बोलते हैं, मतलब बहुत बहुत ज़्यादा प्रियम्बल में अमेंडमेंट कर दिए थे, तो वो सन का नाम बताइए, कौन से ईयर में सबसे ज़्यादा अमेंडमेंट कर दिए थे, कौन सा अमेंडमेंट एक्ट था वो और कौन सा ईयर था। अगर कोई भी थोड़ा सा भी सिंसियर बंदा होगा ना तो वो आंसर ज़रूर देगा। और आंसर मैं चाहता हूँ कि आप दें, क्योंकि आपको भी पता रहेगा कि मैं क्या क्वेश्चन पूछा है। बहुत शानदार क्वेश्चन है, आप इसका आंसर देंगे तो मुझे बड़ा अच्छा लगेगा और बाकी लोग भी आपका कमेंट देखेंगे कि यार बंदा टैलेंटेड है। तो आप दे सकते हैं आंसर, अगर आपको लगता है कि मुझे पता है तो ज़रूर दीजिए। अभी के लिए पहली women prime minister of India Indira Gandhi. Okay, ninth वाला देखिए ये क्या है, पहली वुमेन टू रीच अंटार्कटिका, है ना, पहली वुमेन टू रीच अंटार्कटिका, इनका नाम है मेहर मूस, है ना, 1976। ये मैंने थोड़ा मतलब मेरे को ज़्यादा याद नहीं हो रहा था, बट तब भी मैंने थोड़ा सा बना लिया। ट्रिक ये थी कि पहली वुमेन जो अंटार्कटिका चली गई। अब अंटार्कटिका इतना ठंडा एरिया है कि भैया जो मेहर नाम की लड़की थी ना, उसका मुंह बिल्कुल मतलब बहुत ठंडा पड़ गया। क्यों? क्योंकि पूरे बॉडी में जरूर कपड़े पहन लिए, लेकिन मुँह तो दिखता ही रहेगा ना, मुँह को पूरे थोड़ी रख पाएंगे कोई। तो भैया अंटार्कटिका इतनी ठंडी जगह, पूरा बर्फ़ ही बर्फ़ है, तो बेचारी मेहर पहुँच तो गई, लेकिन उसका मुँह बिल्कुल ठंडा पड़ गया, पूरा चेहरा बहुत ठंडा पड़ गया। ठीक है, तो बस ये ट्रिक थी, आपको भी शायद हेल्प मिलेगी, इसलिए मैंने आपको बता दिया। क्या एग्जामिनर कभी भी उल्टे सीधे क्वेश्चन पूछ लेता है, तो आप थोड़ा सा अवेयर रहिए। ये देखिए टेंथ, पहली वुमेन आईएएस ऑफिसर, बहुत शानदार क्वेश्चन, और ये पता भी होना चाहिए भाई, क्योंकि आईएएस ऑफिसर बनना अपने आप में बहुत बड़ी बात है, बहुत रिस्पेक्टेड बात है। तो पहली women I I P S I A S officer कौन बनी थी? अन्ना राजम जॉर्ज, है ना। अब इसको आप कैसे याद रखेंगे? मैंने ऐसे याद रखा था, मुझे कैसे याद हुआ था, मैंने आईएएस को बनाया आइए, हिंदी में क्या लिखते हैं आइए, आइए हमारे घर में आइए और खाना खाइए, तो आइए को मैंने ऐसे बना लिया। और अन्ना को भी बोलते हैं आइए हमारे घर आना, तो आइए आना सब एक सिनोनियम जैसा वर्ड लग रहा है ना, आप हमारे घर आइएगा और आप हमारे घर आना, तो ये तरी, एक तरीके से सिनोनियम वर्ड है। तो मैंने इस तरीके से याद कर लिया था कि पहली वुमेन आईएएस ऑफिसर कौन है, अन्ना राजम जॉर्ज। इस तरीके से आप इसको याद कर सकते हैं भाई। और या फिर जो कोई आई I S officer जैसे ही बनता है फिर तो एक तरीके से वो राजा बन जाता है। तो मैंने इस तरीके से याद कर लिया कि आईएएस ऑफिसर बनने के बाद इंसान राजा बन जाता है, क्योंकि फिर वो कुछ भी कर सकता है। उसके बाद बहुत सारे पावर्स हो जाते हैं और बहुत रिस्पेक्टेड पोस्ट होती है, सब उसकी बात मानते हैं।
तो आप कैसे याद रखेंगे दोस्तों? पहली women IAS officer Anna Rajam George, या तो आइए हमारे घर आइए या फिर हमारे घर आना, तो इस तरीके से याद रख सकते हैं, या फिर जो आईएएस ऑफिसर बनेगा वो राज करेगा, राजा बन जाएगा। ओके दोस्तों, इलेवेंथ वाला देखिए, ये है first female chief justice, important है, इनका नाम है लीला सेठ, है ना। लीला सेठ क्या नाम है, 1991 की बात है ये। तो पहली फीमेल चीफ जस्टिस कौन बनी थी, इनका नाम था लीला सेठ। मैंने कैसे याद रखा था कि भैया जैसे वो चीफ जस्टिस बनी वो भी सेठ बन गई, क्योंकि यार मतलब जो जज होता है बिल्कुल सेठ की तरह बैठता है और सबकी बात सुनता है। हाँ भाई तुम बताओ, तुम्हें क्या दिक्कत, तुम बताओ। दोनों रो धो के इधर उधर की बात बताते हैं, जज साहब इसने हमारे साथ ये किया, जज साहब इसने हमारे ये हमारे साथ ये किया। आखिरी में वो सेठ की तरह पूरी बात सुनता और आखिरी में अपना फाइनल डिसीजन सुनाता है जज। तो मैंने याद कर लिया कि भैया जो कोई चीफ जस्टिस बन गया मतलब वो सेठ बन गया, ठीक है। <clears throat> क्योंकि वो पूरी सबकी लीला समझता है, भाई इसकी लीला क्या थी, इसकी क्या कहानी थी, वो अपनी लीला सुनाएगा, वो अपनी लीला सुनाएगा और ये डिसीजन लेगा। तो मैंने, मुझे याद हो गया, आपको भी बहुत हेल्प मिलेगी कि पहली फीमेल चीफ जस्टिस लीला सेठ, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है, इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ दोस्तों, है ना। इसी तरीके से मैंने सारे के सारे पार्ट्स ऑलमोस्ट 300 वीडियोस अपलोड हो चुके हैं दोस्तों, 300 videos, it's not a small thing कि 300 वीडियो शानदार with the help of tricks काफ़ी वीडियोस अपलोड हो चुके हैं, आप जाके देख सकते हैं। आपको जो भी वीडियो दिमाग में आता हो ना, आप प्लेलिस्ट एक बार चेक कर लीजिए, आपको काफ़ी कंटेंट मिलेगा, आपको बहुत मज़ा आएगा और आप कहेंगे क्या वीडियो भाई मज़ा आ गया, मतलब गारंटी इस बात की। आप एक बार जाकर ट्राई करिए, प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए बस, है ना। ये हो गया। ट्वेल्थ देखिए, first women to win Jnanpith award, इनका नाम क्या है, आशा पूर्णा देवी। दोस्तों मैंने कैसे याद रखा इसको और आप कैसे याद रखेंगे, पहली women to win Jnanpith award, तो मैंने ज्ञानपीठ के अंदर उठा लिया ज्ञान। भैया जिसके पास ज्ञान है उसकी आशा की किरण बनी रहती है, क्योंकि जो ज्ञान अर्जित करते रहेगा उसकी आशा पक्की रहेगी, भाई मैं आज नहीं कल एग्जाम क्रैक कर लूँगा। तो जिसके पास ज्ञान का पावर रहेगा उसकी आशा की किरण भी बनी रहेगी कि हाँ भाई मैं ज्ञान अर्जित कर रहा हूँ, मेरा सिलेक्शन ज़रूर होगा। तो इस तरीके से याद करिएगा आप कि भैया क्या है, जिसके पास ज्ञान रहेगा उसी की आशा रहेगी कि भैया वो सेलेक्ट होगा या नहीं होगा, है ना। तो उसको आशा हमेशा रहेगी भाई मैं पक्का सेलेक्ट होऊंगा क्योंकि मेरे पास ज्ञान है, अगर मैं पढ़ाई नहीं करूँगा तो नहीं होगा सिलेक्शन। तो इस तरीके से ज्ञान का पावर रहेगी तो आशा रहेगी। इस तरीके से मुझे याद हो गया, आपको भी हेल्प मिलनी चाहिए और आपको मैंने बता दिया, ठीक है। और क्या है भाई, और इस तरीके से मैंने याद किया था जिसके पास ज्ञान होगा वही अपने पूरे सपने कर सकता है। सपने पूरे कौन करेगा, जिसके पास ज्ञान होगा। ऐसा अट्टू टट्टू अट्टू पट्टू तो कर नहीं सकता, इंटू इंटू चिंटू, तो इंटू चिंटू नहीं कर सकते, जिसके पास ज्ञान होगा वही करेगा। तो थोड़ा सा बता दिया मैंने, आपको याद होना चाहिए भाई। मेरा बस मोटिव यही है कि इस चैनल पर अगर आए, आप आए तो आपका एक एक सेकंड एक एक मिनट यूज़ होना चाहिए, वरना कोई सेंस नहीं है पढ़ने का, है ना। क्या मेरे चैनल पर आओ तो आपको बेनिफिट मिलेगा, तभी तो आप कनेक्ट रहेंगे ना भाई मेरे, है ना। तो इसलिए अच्छे से पढ़िएगा और आपका टाइम बिल्कुल यूज़ होगा, आपको बिल्कुल ऐसा नहीं लगेगा कि यार हर कुछ पढ़ा दिया, बिल्कुल जेन्युइन कंटेंट और क्वालिटी के साथ, ठीक है।
थर्टीन देखिए, थर्टीन है first women to get Bharat Ratna. भैया पहली वुमेन जिसको भारत रत्न मिला था, बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये भी, इंदिरा गांधी, है ना। आपको मैंने बता दिया कि पहली अपनी प्रधानमंत्री कौन बनी, वो भी वही थी इंदिरा गांधी, और पहली वुमेन जिसको भारत रत्न मिला वो भी इंदिरा गांधी। तो बहुत ईजी है और बहुत सम्मान वाला मतलब चीज़ है, भारत रत्न अपने आप में सबसे बड़ा अवार्ड है, तो ये पता होना चाहिए इंदिरा गांधी जी को मिला था। ओके, फोर्टीन देखिए, फोर्टीन क्या दोस्तों, ये last second I think, first female Nobel prize winner. दोस्तों नोबेल प्राइज विनर, विनर कौन थी पहली फीमेल, उनका नाम था मदर टेरेसा। अब देखो भाई मैंने कैसे याद रखा, मैंने ऐसे याद रखा कि नोबेल प्राइज़ मतलब सबसे बढ़िया अवार्ड, सबसे बेस्ट अवार्ड है। तो भैया नोबेल प्राइज़ सबसे पहले किसको मिलना चाहिए मेरे हिसाब से ज़िंदगी में, वो मिलना चाहिए मदर को, क्योंकि माँ जो होती मम्मी होती बहुत केयर करती है, खाना बनाती है, केयर करती है, बच्चों की देखभाल करती है, बहुत सारे काम करती हैं, है ना, और उसका क्रेडिट कभी लेती भी नहीं है, जो कि बहुत अच्छी बात है। और इस चीज़ को अपन को समझते हुए उनका रिस्पेक्ट करना चाहिए। तो नोबेल प्राइज़ किसको मिलना चाहिए कायदे से फीमेल में, मदर को मिलना चाहिए सबसे पहले, है ना। तो इस तरीके से आप इसको याद कर सकते हैं, और जो कि सही बात भी है, तो आप इसको याद करिएगा, इंपॉर्टेंट है, मदर टेरेसा 1979। ओके, पहला फीमेल, पहली female Nobel prize winner Mother Teresa, Nobel prize mother को मिलना चाहिए। ये ट्रिक थी दोस्तों। I hope आपको बहुत पसंद आ रही होंगे ट्रिक्स। चौदह ट्रिक्स से मैंने पढ़ा दिया है, बाकी की दो तीन और पढ़ो और धूम मचा दो इस वीडियो को देख के, आप कहेंगे क्या बात है भाई, वीडियो मज़ा आ गया। और दोस्तों अगर सच में पसंद आए ना तो कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि मुझे पता चलेगा कि मैं क्या कर रहा हूँ, मेरा, मेरा इनपुट क्या है, मैं और क्या इंप्रूव कर सकता हूँ। अगर आपको कोई भी वीडियो में दिक्कत जाती है तो आप बताइए, मैं आपके लिए वीडियो बनाऊँगा। ओके, ये देखो fifteenth, first actress to be nominated to the Rajya Sabha. पहली एक्ट्रेस, पहली हीरोइन एक मान के चलो, है ना, बॉलीवुड इंडस्ट्री की पहली एक्ट्रेस जो कि राज्यसभा में नॉमिनेट हो गई, उनका नाम क्या था? मैंने ऐसे याद रखा है इनको नॉमिनेट करने के लिए, नरगिस दत्त। अब मैंने ऐसे याद रख दिया, मुझे ऐसे एकदम से क्लिक हुआ कि संजय दत्त कितना पावरफुल आदमी है। बॉलीवुड इंडस्ट्री में संजय दत्त की बहुत चलती है, मतलब डॉन है एक तरीके से। तो उसने क्या बोल दिया, उसने नरगिस दत्त को राज्यसभा में नॉमिनेट करवा दिया। अब पावर है भाई, नाम चलता है, तो क्या करेगा, संजय दत्त ने नरगिस दत्त को राज्यसभा में नॉमिनेट करवा दिया। तो इस तरीके से मुझे याद हो गया, क्योंकि राज्यसभा में नॉमिनेट होना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। और वैसे भी प्रेसिडेंट को आपको पता ही है, प्रेसिडेंट को पावर होते हैं कि वो बारह लोगों को नॉमिनेट कर सकता है। तो संजय दत्त ने फ़ोन लगाया प्रेसिडेंट को और उससे, और बारह लोगों में से उसने कहा कि यार एक बंदे हमारे, हमारी, हमारे कॉन्टैक्ट वाली को आप नॉमिनेट कर दो, तो नरगिस दत्त को उसने नॉमिनेट करवा दिया। तो आप ऐसे याद रख सकते हैं। अब देखो भाई सिक्सटीन्थ है, first women chairperson of UPSC. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पहली वुमेन चेयरमैन ऑफ यूपीएससी कौन थी? इनका नाम था रोज मिलियन बेथ्यू। मैंने ऐसे याद रखा और आपको ऐसे याद रखना है ये कि पहली women chair chairman of UPSC. अब भैया यूपीएससी का एग्ज़ाम देने के लिए रोज़ मिलियन लोग तैयारी करते हैं। यूपीएससी का एग्ज़ाम देने के लिए रोज़ मिलियन लोग तैयारी करते हैं। तो इस तरीके से मैंने रोज़ मिलियन बेथ्यू यूपीएससी से लिंक कर लिया। ओके, एक बार फिर से बताता हूँ, यूपीएससी की प्रिपरेशन और एग्ज़ाम देने के लिए रोज़ मिलियन लोग तैयारी करते हैं। तो Rose Millian Bethune is related to UPSC. तो पहली वुमेन चेयरमैन कौन थी? यूपीएससी। ओके, सेवनटीन देखिए, ये है first women nominated of Rajya Sabha, पहली वुमेन नॉमिनेटेड टू राज्यसभा। इनका नाम क्या था? रुक्मिणी देवी अरुंडले। इसको ऐसे याद रखेंगे दोस्तों, इसको याद रखने का तरीका यह है कि राज्यसभा में नॉमिनेट, तो भैया इनको कैसे किया, इसकी ट्रिक ये थी कि राज्यसभा वालों ने, लोगों ने उनसे बोला कि भैया आपको हम राज्यसभा में नॉमिनेट कर देंगे, बस आप थोड़ा रुको, आप थोड़ा रुको, थोड़ा सब्र करो, आपको राज्यसभा में हम नॉमिनेट कर देंगे, टेंशन की बात नहीं है, अभी आप नॉमिनेट हो जाओगे, बाद में आपको आगे बढ़ा देंगे, तो बस थोड़ा सा रुको, राज्यसभा में आप नॉमिनेट हो जाओगे। तो पहली women nominated of to Rajya Sabha Rukmini Devi Arundale. दोस्तों बस इतना ही था, मैंने पूरी ईमानदारी से अच्छे से पढ़ा दिया, अपना बेस्ट दे दिया है। Now it's your turn to revise this video again and again so that you can learn very well. और भाई सब्सक्राइब करना is must. अगर वीडियो सच में पसंद आया हो, लगा हो कि यार कंटेंट बहुत अच्छा था, प्रॉपर वैल्यू प्रोवाइड हुई है, तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं और कमेंट करके बताइए कि आपको और कौन सा वीडियो चाहिए। जिसमें भी आपको दिक्कत होती है आप बस कमेंट करके अपना पॉइंट रखिए, मैं वीडियो बनाऊंगा, है ना, I promise. और लास्ट बात है, revision is the key, consistent revision करिए, आपकी हेल्प बहुत होगी और आपका सिलेक्शन भी ज़रूर होगा। Thank you so much. Never ever give up, be proud of who you are and never ever give up and be consistent towards your goal. That's the most important thing. Okay.